हेलो स्टूडेंट्स, आज हम करेंगे एक्सरसाइज 12.2 का क्वेश्चन नंबर 2। तो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या कह रही है। Find the area of a quadrant of a circle whose circumference is 22 centimetre. Okay, तो हमें इस क्वेश्चन के अंदर एक क्वाड्रेंट का एरिया निकालना है जिसकी सरकमफ्रेंस कितनी दे रखी है, 22 सेंटीमीटर। तो एरिया निकालने से पहले हमें ये समझना होगा कि क्वाड्रेंट क्या होता है। तो अगर किसी सर्कल के मैं चार इक्वल पार्ट्स कर दूं तो उन पार्ट्स को क्या बोलेंगे, क्वाड्रेंट बोलेंगे। ऐसे सोचो कि एक पिज़्ज़ा है, उसके मैंने चार हिस्से कर दिए और चारों हिस्से इक्वल हिस्से हैं, ठीक है। ऐसे नहीं है कि कोई छोटा है कोई बड़ा है, चारों इक्वल हिस्से हैं। तो उस एक हिस्से को क्या बोलेंगे, क्वाड्रेंट बोलेंगे। यानी कि हमें उस एक हिस्से का एरिया निकालना है, तो हमें सिर्फ इस हिस्से का एरिया निकालना है, जो पार्ट मैंने अभी शेड किया है सिर्फ उसका एरिया निकालना है। क्लियर? तो किसी भी क्वाड्रेंट का एरिया कैसे निकालेंगे, एक काम करते हैं, सबसे इजी मेथड बताता हूँ आपको। पूरे सर्कल का एरिया निकाल लो और जो भी एरिया आएगा उस एरिया को चार से डिवाइड कर दो, ठीक है। तो मेरा क्वाड्रेंट का एरिया आ जाएगा, क्योंकि जो क्वाड्रेंट होता है वो सर्कल का चौथा हिस्सा होता है। तो क्वाड्रेंट का एरिया निकालने का सबसे इजी मेथड क्या है, पूरे सर्कल का एरिया निकाल लो और उसको फिर फोर से डिवाइड कर दो, तो मेरे क्वाड्रेंट का एरिया आ जाएगा। तो देखो मैं बताता हूँ आपको कैसे करेंगे। तो हमारा एरिया ऑफ क्वाड्रेंट क्या हो जाएगा, मैं यहाँ पे लिखता हूँ एरिया ऑफ क्वाड्रेंट। तो एरिया ऑफ क्वाड्रेंट क्या हो जाएगा, पूरे सर्कल का एरिया निकालेंगे। पूरे सर्कल का एरिया क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, और उसको फोर से डिवाइड कर देंगे तो मेरा एरिया ऑफ क्वाड्रेंट आ जाएगा। क्लियर? लेकिन देखो क्वेश्चन के अंदर हमें रेडियस नहीं दे रखी, तो रेडियस कहाँ से निकालेंगे? क्वेश्चन के अंदर रेडियस नहीं दे रखी, लेकिन एक चीज दे रखी है और वो क्या है, सरकमफ्रेंस। यानी कि सरकमफ्रेंस का यूज करके हम रेडियस निकालेंगे और उस रेडियस को हम इस फॉर्मूले के अंदर पुट कर देंगे। तो मेरी सरकमफ्रेंस कितनी दे रखी है, सरकमफ्रेंस है 22 सेंटीमीटर। और सरकमफ्रेंस का फॉर्मूला क्या होता है, किसी भी सर्कल की सरकमफ्रेंस होती है 2 pi r is equal to 22 centimetre लिख देंगे। तो 2 पाई आर कितना हो जाएगा, देखो 2 into twenty two by seven into r, तो पाई की वैल्यू हमने पुट कर दी इक्वल टू 22। अब ये जो सेवन है ये इधर डिवाइड में है, तो अगर इस सेवन को उधर भेजूंगा तो उधर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो इसको मैं उधर भेजता हूँ, तो ये सेवन उधर चला जाएगा, तो क्या बनेगा two into twenty two into r equal to twenty two into seven. अब देखो जो आपका टू इंटू ट्वेंटी टू है ये आपका इधर मल्टीप्लाई में है, तो अगर इसको मैं इधर भेजूंगा तो डिवाइड में हो जाएगा, तो मेरा आर किसके इक्वल आ जाएगा twenty two into seven by two into twenty two, और ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कैंसिल, तो मेरा आर कितना आ गया सेवन बाई टू। तो मैंने सरकमफ्रेंस का यूज करके रेडियस निकाल लिया। अब इस रेडियस को हम क्वाड्रेंट वाले फॉर्मूले के अंदर पुट कर सकते हैं, तो इसको मैं पुट करता हूँ क्वाड्रेंट वाले फॉर्मूले के अंदर। तो इसको मैं इरेज कर लेता हूँ।
तो मेरा रेडियस कितना आया था, रेडियस आया था मेरा सेवन बाई टू। तो इसको इस फॉर्मूले के अंदर पुट करेंगे तो पाई की वैल्यू क्या हो जाएगी, twenty two by seven into R square, यानी कि seven by two into seven by two, और बाहर आपका वन बाई फोर भी आएगा क्योंकि फोर से भी तो डिवाइड करना है। तो कट करते हैं, सेवन से सेवन कैंसिल, टू से आपका इलेवन कैंसिल, और आपका और कुछ कट नहीं होगा। तो ये आ गया आपका सेवेंटी सेवन बाई एट। तो ये मेरा क्या है, क्वाड्रेंट का एरिया है। तो seventy seven by eight centimetre square होगा क्योंकि जो रेडियस है वो हमारी सेंटीमीटर में आई है। तो मेरा क्वाड्रेंट का एरिया कितना हो गया, seventy seven by eight centimetre square. Clear students? तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन कंप्लीट होता है। तो होप करता हूँ आपको ये सॉल्यूशन समझ आया होगा, और अगर आपको ये सॉल्यूशन समझ आया तो आप इस वीडियो को प्लीज़ लाइक करें और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। और अगर आपका कोई डाउट या क्वेरी है तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हैं, और प्लीज़ कमेंट करके बताएं कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। Thank you.